नमस्कार दोस्तों तो ये है all new Hero Xoom 125R तो ये जो स्कूटर है, वो बहुत ही जल्दी हीरो मोटोकॉर्प द्वारा इंडियन मार्केट में लॉन्च किया जाएगा और अभी हाल ही में इस स्कूटर को राजस्थान में टेस्टिंग के दौरान सपोर्ट किया गया। तो गाइस आज की इस वीडियो में मैं आपको ये डिटेल में बताने वाला हूँ कि हीरो मोटोकॉर्प इस स्कूटर को इंडियन मार्केट में कब तक लॉन्च करने वाला है और यहाँ पर क्या प्राइस इस स्कूटर का इस साल रहेगा। तो आज की वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो यार चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों रिसेंटली में हीरो जूम 125R को साल 2024 के ऑटो एक्सपो में शोकेस किया गया था, जहां पर जो स्कूटर का लुक था वो थोड़ा बहुत इंस्पायर्ड था हीरो जूम 110 से, बट यहाँ पर काफी स्पोर्टी लुक हमें स्कूटर यहाँ पर इस साल देखने को मिल रही है। तो चलिए बात करते हैं फ्रंट लुक के बारे में। तो यहाँ पर जो फ्रंट लुक है वो गाइस हमें काफी स्पोर्टी इस बार देखने को मिलेगा। तो आप देख सकते हैं कि आपको फ्रंट में ऑल एलईडी लाइटिंग आपको सेटअप यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा यहाँ पर फ्रंट में रहने वाले हैं फोर्टीन इंच के व्हील। और बात करते हैं साइड प्रोफाइल के बारे में, तो यहाँ पर कुछ ऐसा साइड प्रोफाइल स्कूटर का रहने वाला है। तो यहाँ पर आपको काफी अच्छा लेग स्पेस आपको देखने को मिल जाएगा। बाकी यहाँ पर जो सीट रहने वाली है वो काफी आपको कंफर्टेबल देखने को मिलेगी। इसके अलावा जो स्कूटर के साइड पैनल है वो यहाँ पर काफी स्पोर्टी दिए गए हैं। और बात करते हैं रेयर लुक के बारे में, तो हमें कुछ ऐसी यहाँ पर rear look all new Hero Xoom 125R की यहाँ पर देखने को मिलने वाली है। इसके अलावा स्कूटर को तीन नए कलर में इस साल लॉन्च किया जाएगा। बाकी यहाँ पर जो लुक है वो तो गाइस यहाँ पर काफी बढ़िया यहाँ पर बना रखी है। बाकी इंजन के बारे में अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर 124.6 सीसी का एयर कूल्ड इंजन हमें यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, जो कि प्रोड्यूस करेगा 9.4 पीएस के आसपास की मैक्सिमम पावर। और यहाँ पर आपको 10.16 न्यूटन मीटर के आसपास का मैक्सिमम आपको टॉर्क यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। बाकी सीवीटी गियरबॉक्स स्कूटर में रहने वाला है। इसके अलावा बात करते हैं फ्रंट सस्पेंशन के बारे में, तो यहाँ पर आपको फ्रंट में देखने को मिलेंगे टेलीस्कोपिक फॉक सस्पेंशन और यहाँ पर रेयर में आपको देखने को मिल जाएंगे मोनोशॉक सस्पेंशन। इसके अलावा आपको फ्रंट और रेयर में 14 इंचेस के आपको व्हील देखने को मिल जाएंगे। बाकी यहाँ पर जो लो इसका डिजाइन है वो भी यहाँ पर काफी बढ़िया दिया गया है। इसके अलावा बात करते हैं ब्रेक सेटअप के बारे में, तो यहाँ पर आपको फ्रंट में ना 240 mm के फ्रंट में आपको डिस्क ब्रेक देखने को मिल जाएगी। बाकी यहाँ पर रेयर में 130 mm की ड्रम ब्रेक्स यहाँ पर स्कूटर में रहने वाली है। बाकी अगर बात करते हैं कंसोल के बारे में, तो यहाँ पर गाइस आपको फुली डिजिटल कंसोल आपको देखने को मिलेगा, जहां पर आपको नेविगेशन, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी और ऐसे काफी सारी जानकारी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। बाकी बात करते हैं Launch Date के बारे में, तो भी हाल ही में स्कूटर को टेस्टिंग के दौरान सपोर्ट किया गया। तो यहाँ पर दोस्तों बहुत ही जल्दी हीरो मोटोकॉर्प इस स्कूटर को इंडियन मार्केट में लॉन्च करने वाला है। और यहाँ पर जो एक्सपेक्टेड Launch Date है वो यहाँ पर जनवरी या फरवरी के आसपास की है, जो कि दोस्तों साल 2025 में पड़ने वाली है। बाकी बात करते हैं प्राइसिंग की, तो स्कूटर का जो एक्स प्राइस है वो यहाँ पर अस्सी हजार से लेके नब्बे हजार के बीच में देखने को मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर दोस्तों हीरो मोटोकॉर्प जो भी अपना बाइक या स्कूटर इंडियन मार्केट में लॉन्च करता है ना, उसका जो प्राइस होता है वो काफी बढ़िया तो होता होता है। बाकी यहाँ पर जो स्कूटर के लुक्स है, फीचर है, वो भी हमें काफी बढ़िया यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। बाकी दोस्तों आप में से कौन कौन इस स्कूटर के लॉन्च होने का वेट इंडियन मार्केट में बेसब्री से कर रहा है, तो ये आप हमें प्लीज comment करके शेयर करना। बाकी गाइस अगर आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को प्लीज लाइक कर देना और हमारे इस चैनल Gaadi Start को सब्सक्राइब कर देना। तो यार चलिए मिलते हैं आपसे एक और नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए गुड।